हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के सीरीज़ में टॉपिक नंबर फोर पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे भारतीय वन अधिनियम Indian Forest Act के बारे में। दोस्तों, ये Indian Forest Act जो है ये औपनिवेशिक काल के दौरान का एक्ट है, जब ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत के ऊपर में भारतीय वन अधिनियम लागू किया गया था। ठीक है, ये क्यों लागू किया गया था, इसका प्रभाव क्या रहा, क्या रीज़न था, क्या परिणाम निकले, वो सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे। और ये जितने भी टॉपिक्स मैं आपको करवाने वाला हूँ ये सारे आपके 10 साल के क्वेश्चन पेपर में से लिए गए हैं। सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको समझ में आए। कहीं पर कोई डाउट रहता है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक। दोस्तों, बात आती है अठारह सौ पैंसठ की। ठीक है, अठारह सौ पैंसठ में ब्रिटिश सरकार के द्वारा एक अधिनियम लाया गया जिसको कहा गया भारतीय वन अधिनियम, Indian Forest Act. इसका रीज़न क्या था? तो इसका रीज़न अठारह सौ चौंसठ में मिलता है। अठारह सौ चौंसठ के अंदर में ब्रिटिश सरकार का एक इंपीरियल वन विभाग बनाया गया, इंपीरियल वन विभाग। ठीक है, ये ब्रिटिश के तर्ज पे था, ब्रिटेन के तर्ज पे बनाया गया, जिसके तहत ये हुआ कि जितने भी वन हैं, जितने भी जंगल हैं, वन हैं, ठीक है, उन सभी पर ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण स्थापित हो जाएगा और उसके प्रभाव में आ जाएगा, ये किया गया। ठीक है, मतलब अठारह सौ चौंसठ में एक प्रस्ताव लाया गया इंपीरियल वन विभाग का, जिसके थ्रू ये कहा गया कि अगर आप ये ऐसा अधिनियम लाते हो जिससे जितने भी जंगल हैं उस पर आपका प्रभाव होगा, उस पर आपका नियंत्रण होगा और आपके नियंत्रण में आ जाएगा। तो इसको लाने के लिए अठारह सौ पैंसठ में भारतीय वन अधिनियम लाया गया, Indian Forest Act लागू किया गया। जिसके बाद क्या हुआ कि किसी भी भूमि पे, सरकारी वन पे अपना मतलब ना अपना प्रभाव घोषित कर सकते थे, अपना अधिकार घोषित कर सकते थे, अपने नियंत्रण में ले सकते थे। ये ब्रिटिश अधिकारियों के पास ऐसा पावर आ गया। ठीक है, जो ब्रिटिश अधिकारी थे उनके पास पावर आ गया क्या कि कोई भी जंगल दिख रहा है, भैया ये मुझे पसंद आया, हाँ यह से मेरा है, इस अधिनियम को लागू करके वो अपने अंडर में ले सकते थे, कोई भी भूमि को ले सकते थे। इस तरीके से ये पूरा प्रबंधन किया गया। ठीक है, समझ में आता है। अब देखो, अभी मैंने टॉपिक नंबर थ्री करवाया आपका, जिसमें हमने जनजातीय समूह के बारे में पढ़ा कि किस तरह से उसको क्रिमिनल एक्ट के तहत लाया गया। तो जैसे ही अठारह सौ पैंसठ में ये कानून आया जहां पे जंगलों को अपना समझा जाने लगा अंग्रेजों के द्वारा, ठीक है, उन्होंने क्या किया कि इसको अपने प्रबंधन में, अपने अधिकार में लेने लगे। और उससे पहले तक क्या होता था, इन जंगलों में आदिवासी लोग निवास करते थे। जैसे ही अठारह सौ पैंसठ में आया तो उसके बाद बहुत ज़्यादा हिंसक घटनाएं घटने लगी, क्योंकि अंग्रेज सब क्या करने लगे, जंगलों से लकड़ी काटने लगे, शिकार करने लगे। ठीक है, तो शिकार पर रोक लगाने के लिए अलग अलग तरह से चीज़ें के लिए, क्योंकि आदिवासी लोग तो जंगल में ही रह रहे हैं, ठीक है, वो तो उनका घर है, आप घर किसी का तोड़ोगे तो वो उग्र होगा ही होगा। ठीक है, तो अठारह सौ इकहत्तर तक में बहुत ज़्यादा हिंसक घटनाएं घटती हैं और उसके बाद इन सबको देखते हुए, हिंसक घटनाओं को देखते हुए अंग्रेजी सरकार के द्वारा एक क्रिमिनल एक्ट लागू किया जाता है, जिसके अंदर में स्पेशली जनजातियों को उसके अंदर में शामिल किया जाता है कि अगर कोई भी घटना घटती है तो उसको आपराधिक श्रेणी में रखकर जनजातियों के ऊपर में कदम उठाया जाएगा। तो उसका रीज़न क्या था, तो ये फॉरेस्ट एक्ट उसका रीज़न बनता है। ठीक है, समझ में आता है। अब हम बात करते हैं आगे, ये कानून तो बन गया भाई अठारह सौ पैंसठ में, थोड़ा दिन आगे चलता है, अठारह सौ अठहत्तर की बात आती है।
अठारह सौ अठहत्तर में वापस से भारतीय अधिनियम कानून के अंदर में कुछ चीज़ें चेंज की जाती हैं, कुछ एक्ट चेंज किए जाते हैं, जिसके अंदर में क्या किया जाता है कि ब्रिटिश प्रशासन ने सभी बंजर जमीन, जो भी बंजर जमीन है उस पर अपना संप्रभुत्व हासिल कर लिया। कोई भी अगर बंजर जमीन दिख रहा है ना तो उस पर ब्रिटिश सरकार का अधिकार होगा, ये माने जाने लगा, ठीक है, बंजर जमीन पे। समझ में आता है। आरक्षित और संरक्षित वनों का सीमांकन करने का समीक्षा बन गया, ठीक है। वो उनके पास एक ऐसा पावर आ गया कि वो ये तय कर सकते हैं कि कौन सा वन आरक्षित वन है, कौन सा वन संरक्षित वन है, ये ऐसा इनके पास पावर आ गया, ठीक है। इसके अंदर में थोड़ा सा चेंज किया गया। जो नॉर्मली संरक्षित वनों के मामले में जो स्थानीय अधिकार होते थे, जो मतलब संरक्षित वन होते थे जो रखे गए एक तरह से स्थानीय लोगों के पास में है, उनके अधिकारों को नकार दिया गया कि आपके पास कोई अधिकार नहीं है, ठीक है। वो उस तरह उनके अधिकारों को बिल्कुल एक तरह से मना कर दिया गया, इनकार कर दिया, नकार दिया, ठीक है, नकार कर दिया गया, मतलब मना कर दिया गया कि आपके पास कोई राइट्स नहीं है संरक्षित वनों को लेकर। वनों को तीन भागों में बांटा गया अंग्रेजों द्वारा इस अधिनियम के थ्रू। क्या किया गया, तीन भागों में बांट दिया। कौन कौन से वन बांटे, तो तीन भागों में बांटा। इसके थ्रू पहला आता है आरक्षित वन, ठीक है, आरक्षित वन, दूसरा आता है संरक्षित वन, और तीसरा आता है कि जो ग्रामीण वन है, जो गाँवों के अंदर में जो वन होते थे ग्रामीण वन, ठीक है। इस तरह से तीन भागों में इसको बांट दिया गया, आरक्षित, संरक्षित और ग्रामीण वनों के अंदर में बांटा गया, ठीक है। अब इस नीति को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं तो उन्नीस सौ सत्ताईस का टाइम पीरियड आता है, ठीक है। उन्नीस सौ सत्ताईस के अंदर में क्या होता है कि भारतीय वन अधिनियम के अंदर में वन निर्भर जो समुदाय होते थे उनके जनजीवन को प्रभावित किया गया, ठीक है। जो भी ऐसे समुदाय जो जंगल में रहते थे, उन जिनका मेन आधार ही जंगल था, उसका उसको इम्पैक्ट किया जाता है इसके कानून के थ्रू, क्योंकि जंगल की कटाई कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट होंगे ही होंगे। तो ये पहला चीज़ देखने के लिए मिलता है। वनों पर राज्य का नियंत्रण में विस्तार किया गया। जो जंगल के ऊपर राज्य का अधिकार होता था उसके नियंत्रण का विस्तार किया गया, क्योंकि अब वो ज़्यादा ज़्यादा क्षेत्र पे अपना नियंत्रण स्थापित कर सकते थे, ये देखा गया। तो थोड़ा सा और चेंजेस आता है और यहाँ पे विस्तार देखने के लिए मिलता है इस कानून के अंदर में। साथ साथ में ये रहा कि इसमें दंड, मतलब दंड की प्रक्रिया का प्रावधान दिया गया। अगर कोई इनके कानून के आड़े आता है, मतलब आ, सामने आता है, रोकता है कानून को, किसी तरह से प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो उसको दंड संहिता के तहत दंड देने का प्रावधान भी रखा गया। इन कानून का उद्देश्य क्या था, उद्देश्य की अगर मैं बात करूं, ठीक है, उद्देश्य के बारे में, तो उद्देश्य के तौर पे देखा गया कि वनों का जो संबंध है वो पिछले कई सारे कानूनों से संबंधित था, ठीक है, कई सारे कानून आए थे उसके हिसाब से इन कानूनों को लागू किया जाना था, ठीक है। इसका एक मुख्य उद्देश्य के तौर पे देखा गया, मतलब आगे आने वाले समय में और भी कानून आने थे और पीछे भी, तो कुछ उनका मोटिव था, उसके कारण से ये रखा गया। साथ साथ में लकड़ी और अन्य वन जो थे, अन्य उपज थे, उनके ऊपर में शुल्क लगाना। पहले क्या होता था, जो जंगल में लोग रह रहे हैं वो ऐसे ही उसका यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो किसी तरह का कोई टैक्स भी नहीं दे रहे। तो सरकार चाहती थी कि वो लोग अगर बाहर मेन लोगों के साथ में आकर रहेंगे तो ये भी हमें टैक्स पे करेंगे, जंगल में रह रहे हैं, अपना आज़ादी से रह रहे हैं, हमें यहाँ पे भारत में कब्जा कर रखे हैं, इनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, ठीक है। तो इसी कारण से भी यहाँ पे ये चीज़ें लागू की गई, ठीक है, समझ में आता है। अभी देखो तो पूरा थोड़ा सा समझोगे आप, अट्ठारह सौ पैंसठ में भारतीय वन अधिनियम आया गया, Indian Forest Act आया गया, जिसके तहत वनों पे पूरा अधिकार हो गया।
बंजर जमीन पर अधिकार हो गया, वनों की कटाई पर रोक लगा दी गई, ठीक है, उसकी कटाई का अधिकार जो था पूरी तरह से ब्रिटिश सरकार के पास चला गया, ठीक है। और इसके साथ साथ में उसको एक कानूनी प्रावधान के तहत अगर कोई रोकता है तो उसके ऊपर में दंड संहिता लागू किया जाएगा, इसके ऊपर में बात की जाने लगी। वनों को कई पार्ट्स में बांट दिया गया, नॉर्मली आरक्षित, संरक्षित और ग्रामीण वनों में बांट दिया गया। आपको कमेंट करके बताना है कि आरक्षित, संरक्षित और ग्रामीण वन कौन कौन से होते हैं, ठीक है, थोड़ा सा बताइएगा, देखते हैं कितने लोगों ने पढ़ा है MHI-06 को। इस तरह से वनों को तीन पार्ट्स में बांट दिया गया। साथ साथ में अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि क्यों जरूरत पड़ी इस कानून की। तो जरूरत का रीजन ये रहा कि जो 1865 है टाइम पीरियड, उस टाइम पे ब्रिटिश सरकार कई जगह पे युद्ध में इन्वॉल्व थी, ठीक है, कई जगह पे युद्ध में इन्वॉल्व थी और वहाँ पे लकड़ियों की कमी हो जा रही थी, लकड़ियों की कमी हो रही थी। और भारत से जो सागवान के लकड़ होते थे, अलग अलग तरह के लकड़ी होती थी, वो बहुत ज़्यादा कीमती थे, ठीक है, बेशकीमती थे। उसके कारण से ये सारा कानून व्यवस्था लाया गया। अब भारत उपनिवेश था ब्रिटेन का, ब्रिटेन में लकड़ियों की कमी हो गई, वहाँ पे नाव बनाने के लिए, अलग अलग तरह के हथियार बनाने के लिए लकड़ियों की जरूरत पड़ती थी। तो ब्रिटेन में उसकी उपलब्धता की बहुत ज़्यादा कमी हुई, जिसके कारण से क्या हुआ, भारत को एक सोर्स के तौर पर देखा गया और वो भारत से वहाँ पे लकड़ लेके जाया करते थे, ठीक है, जिसके कारण से ये सारा अधिनियम लाया गया। अब लकड़ काटने के लिए पहले जाते थे तो भाई लोग बोलते थे कैसे काट रहे हो तुम, तुम्हारे पास क्या राइट्स है। तो भैया उन्होंने कानून ला दिया कि भैया अब तो हमारा कानून है, हमने बनाया कानून, अब तो हमें काटने दोगे। तो वो इस तरह से कानून व्यवस्था लाया गया। अब कानून व्यवस्था लाया गया तो जो जंगल में लोग रह रहे हैं वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट हो रहे थे, तो उसके कारण से यहाँ पे दोनों के बीच में टकराव होता है। तो 1871 में क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट लाया गया, ठीक है, जिसमें जनजातीय को आपराधिक श्रेणी में रखा गया। अगर वो रोकते हैं या कुछ करते हैं तो उनको आपराधिक श्रेणी में मानकर उनके ऊपर में कदम उठाया जाएगा। ये इसके अंदर में हम बताते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगर ये क्वेश्चन बनता है उपनिवेशिक टाइम पीरियड के भारतीय वन अधिनियम को बताइए, तो पूरा जो मैंने आपको बताया है वो आप अच्छे से समझा सकते हो, नंबर अच्छा मिल जाता है, ठीक है, टॉपिक ईजी है, समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। अगला टॉपिक हम करेंगे और कुछ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे की वीडियो के लिए। Friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.